बीजेपी नेत्री की कार को ट्रक ने मारी टक्कर, आग लगने से जिंदा जली भाजपा नेत्री। मिशन शक्ति अभियान के तहत एक दिन की एसपी और एडिशनल एसपी बनी छात्राएं, ऑफिसर बन छात्राओं ने सुनी लोगों की समस्याएं। उड़ाई जा रही स्वच्छ भारत मिशन की धज्जियां, कूड़े कचरे के अंबार में रह रहे नगर पालिका कर्मचारी। रावण की अस्थियों ले जाने की अनोखी प्रथा, रावण दहन की अस्थियों को घर ले जाना माना जाता है शुभ। पुलिस ने किया तांत्रिक की हत्या का खुलासा, 100 रुपए न देने पर हुई तांत्रिक की हत्या। नमस्कार, स्वागत है आपका आज की खबर में। मैं हूं आपके साथ रागिनी सिंह राठौर। रुक करते हैं उत्तर प्रदेश की बड़ी खबरों का। अमरोहा में भाजपा नेत्री सरिता सिंह की कार में जिंदा जलकर मौत हो गई। बता दें, सरिता खुद गाड़ी चला रही थी, तभी सामने से तेज रफ्तार ट्रक ने टक्कर मार दी। इस हादसे के बाद कार में आग लग गई और भाजपा नेत्री बुरी तरह से झुलस गई। हादसे की जानकारी मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और कड़ी मशक्कत के बाद सरिता को कार से बाहर निकाला गया। इसके बाद उन्हें जिला अस्पताल में भर्ती कराया, जहां डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। फिलहाल पूरे मामले में पुलिस ने अज्ञात चालक के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। हरदोई में मिशन शक्ति अभियान के तहत छात्राओं में सुरक्षा का एहसास दिलाने के लिए उन्हें एक दिन का पुलिस अधिकारी बनाया गया। इस मौके पर एसपी और एडिशनल एसपी बनी छात्राओं ने फरियादियों की समस्याएं सुनी और उनका निस्तारण किया। बेहतर कानून व्यवस्था बनाए जाने के निर्देश भी दिए। इस मौके पर एक दिन की पुलिस अधिकारी बनी छात्राओं ने अपना अनुभव साझा करते हुए बताया कि पुलिस अधिकारी बनने का उनका ये अनुभव काफी बेहतर रहा। अपर पुलिस अधीक्षक ने बताया कि सरकार के मिशन शक्ति अभियान के तहत एक दिन का पुलिस अधिकारी छात्राओं को बनाया गया है। इस काम से छात्राओं में सुरक्षा की भावना पैदा होगी, साथ ही वो आत्म सुरक्षा के प्रति भी जागरूक होंगी और भविष्य में बेहतर आयाम हासिल करने के लिए प्रेरित होंगी।
आज मैंने मतलब कुछ बहुत से लोगों की फरियादें सुनी और अच्छा तो बहुत ही लग रहा है, क्योंकि आगे हमको यही करना है, आईपीएस बनना था, तो लोगों की फरियादें सुनकर अपने फ्यूचर के बारे में थोड़ा पता चला कि इस तरीके से ये होता है, तो थोड़ा नॉलेज मिला आगे का। आज हमने 3 फरियादें सुनी है। दिशा निर्देश मतलब आगे के किसी को कहीं से हरपालपुर की एक जगह की फरियाद थी, तो वहाँ मतलब उन लोगों को उनकी कार्रवाई सुनी नहीं जा रही थी, तो उसके लिए मतलब उनको SHO Harpalpur को मतलब ये दिया कि उनको जल्दी से जल्दी उस पर।
बहुत अच्छा महसूस हो रहा है, ऐसा लग रहा है सच में मतलब मैं किसी के लिए एक्शन ले रही हूँ और मतलब सबकी हेल्प कर रही हूँ, उनकी परेशानी सुन रही हूँ और उनके लिए मदद कर रही हूँ उनकी, और उन्हें हर समस्या से मतलब बाहर निकालने की कोशिश कर रही हूँ। ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। आगे का तो मतलब मेरा तो नीट का है, इस चीज़ का नहीं है। मतलब मैं बायो ली हूँ तो मतलब मेरा नीट का है, तो मुझे।
आज जनपद हरदोई में उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाए जा रहे अभियान मिशन शक्ति के तहत बेनी माधव स्कूल की छात्राओं को, जिसमें से अपर्णा को एक दिन का एसपी एवं आकृति एवं तानिया को अपर पुलिस अधीक्षक के एक दिन के पद पर बनाते हुए जन सुनवाई कराई गई। इस तरह के कार्यक्रम आगे भी।
सिद्धार्थनगर में आदर्श नगर पालिका परिषद में स्वच्छ भारत मिशन की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। बता दें, स्वच्छ भारत मिशन के तहत लगाई गई बड़ी बड़ी मशीन और लाखों के बजट का बंदरबाट किया जा रहा है। साथ ही कूड़े कचरे के अंबार में नगर पालिका कर्मचारी रहने के लिए मजबूर हैं। जानकारी के मुताबिक नगर कर्मचारी ने बताया कि गंदगी की वजह से आए दिन उनकी तबियत खराब हो रही है। वहीं उप जिला अधिकारी ने इस मामले में संबंधित अधिकारियों को कार्रवाई करने के निर्देश दिए।
जैसा कि आपके माध्यम से हमें आज पता चला है तो इसको मैं दिखला लेता हूं, क्योंकि सरकार का प्रमुख रूप से जो साफ सफाई अभियान है इस पे सर्व प्रमुख है, तो इस पे कहीं से भी कोताही जो है किसी के माध्यम से ना हो, तो मैं ईओ के द्वारा जो है ईओ को जो है सुनिश्चित करा देता हूं कि तत्काल उसको जो है संचालन।
देश भर में बुराई पर अच्छाई की जीत के प्रतीक दशहरा यानी कि विजयदशमी पर्व को धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। वहीं शाहजहांपुर में भी विजयदशमी पर रावण के पुतला दहन किया गया है, जहां मेला प्रबंधक ने बातचीत करते वक्त बताया कि लोगों के लिए रावण का पुतला और उसकी अस्थियां बेहद मायने रखती हैं और हिंदू धर्म में लोगों का मानना है कि लंका का रावण दुनिया का सबसे ज्ञानी पुरुष माना जाता है। लोगों की ऐसी आस्था है कि अगर रावण के पुतले ही की अस्थियों को घर पर ले जाकर संभाल कर रखा जाए तो घर में दुष्ट आत्माएं अंदर नहीं आ सकती। इसके अलावा बच्चों में ज्ञान बढ़ता है। यही कारण है कि दशहरे के दिन रावण के जलते हुए पुतले से लोग अपनी जान की परवाह किए बगैर हर हाल में उसकी अस्थियां ले जाने की कोशिश करते हैं। वहीं पुलिस भी इस आस्था से जोड़कर देखती है। पुलिस का कहना है कि क्योंकि ये परंपरा है जिसके चलते इन्हें रोकना भी बेहद मुश्किल होता है। फतेहपुर में पुलिस को बड़ी सफलता हासिल हुई, जहां बुजुर्ग तांत्रिक की हत्या के आरोपी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। बताया जा रहा है कि आरोपी ने तांत्रिक से शराब के लिए 100 रुपए मांगे। रुपए देने से इनकार के बाद युवक ने तांत्रिक के सिर पर वार कर दिया, फिर गला दबाकर उनकी हत्या कर मौके से फरार हो गया। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुंची और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मृतक के भतीजे की तहरीर पर पुलिस ने अज्ञात लोगों के खिलाफ केस दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। एसपी ने घटना के जल्द खुलासे के लिए 4 टीमों का गठन भी किया। सीसीटीवी फुटेज के आधार पर हत्यारे अरविंद यादव की पहचान की। महज 24 घंटे के अंदर ही आरोपी के साथ उसे गिरफ्तार कर लिया। प्रशासन की कई कोशिशों के बाद भी सड़क हादसे थमने का नाम नहीं ले रहे। खबर बहराइच से सामने आई है, जहां ग्रामीणों से भरे ट्रैक्टर ट्रॉली की पिकअप से भिड़ंत हो गई। इस हादसे में पिकअप चालक समेत 2 लोगों की मौके पर मौत हुई। हादसे में 7 लोग गंभीर रूप से घायल हुए, जहां इलाज के घायलों को सीएचसी में भर्ती कराया गया। हादसे की सूचना मिलते ही मौके पर एसपी सिटी ने घटनास्थल का निरीक्षण कर आवश्यक दिशा निर्देश दिए। वहीं देर रात पुलिस ने जिला अस्पताल पहुंचकर घायलों का हाल भी जाना।
शिवराजपुर थाना क्षेत्र में शिवराजपुर मोड़ के पास पिकअप और ट्रैक्टर में आपस में टक्कर हुई है, जिसमें दो लोगों की डेथ हुई है, जिसमें जो पिकअप चालक है अल्ताफ सन ऑफ नानू, जो कि शिवराजपुर का रहने वाला था, और एक मिथिलेश यादव नाम का व्यक्ति है, ये दोनों की डेथ हुई है। शेष 8 लोग घायल हुए हैं और उसमें हम लोग वहाँ हॉस्पिटल में हैं और उनका इलाज विधिवत चल रहा है और अभी सभी खतरे से बाहर हैं।
हमीरपुर में दबंगों के हौसले लगातार बुलंद हो रहे हैं, जहां दुर्गा विसर्जन की यात्रा निकाली गई। इस दौरान गांव के युवाओं सहित वृद्ध और महिलाएं शामिल रहीं। तभी गांव के कुछ दबंगों ने महिलाओं के बीच जाकर पटाखे छुड़ाना शुरू कर दिया। यात्रा के बीच शामिल लोगों ने दबंग युवकों को पटाखे छुड़ाने से मना किया तो आक्रोशित होकर युवकों ने कुछ दूर जाकर यात्रा में शामिल लोगों पर लाठी डंडों से हमला किया, जिसमें 15 से 16 लोग, महिलाएं और बुजुर्गों सहित लोग घायल हुए। सभी घायलों को इलाज के लिए अस्पताल लाया गया। घटना की सूचना मिलते ही पुलिस मामले की छानबीन में जुट गई।
जवारा निकल रहे थे, देवी जी का आज विसर्जन था। तो जब गांव में जवारा घूमे तो ये खंगार के आदमी हैं, खंगार जात के, तो इनके लड़कों ने लड़कियों के बीच में पटाखा छोड़ा, तो हमने मना किया। मना करने पर एक बार मना कर दिया, फिर आगे बढ़े, आगे बढ़ने पर फिर दूसरी जगह लड़कियों के बीच में लड़कियां डांस कर रही थी, डीजे चल रहा था, तो फिर जब इन्होंने पटाखा छोड़ा तो हमारे लड़के ने एक ने पकड़ करके एक तरफ किया, एक तमाचा मार दिया था। एक तमाचा मारने पर ये लोग अपने घर चले गए। जब इनके मोहल्ले में लोग बाग पहुंचे जवारा लेकर के, तो खप्पर लिए थे ये लोग, लाठी लिए तैनात बैठे थे 8-10 लोग। इन्होंने लाठी चार्ज किया, जैसे पहुंचते गए वैसे मारते गए। इन्होंने घायल कर दिया, 15-16 लोगों को घायल किया।
दो पार्टियों की लड़ाई हुई है, तो उसी में मारपीट हुई है और चोटें आई हैं।
कितना मामला
इसमें हमारे पास 12 मरीज आए हुए हैं इस समय। 18 की सूचना 20 की आई थी, लेकिन उसमें से 12 मरीज हमारे पास आए हुए
कितना रेफर किए हैं?
हैं। इनमें से अभी रेफर नहीं किया, कोई गंभीर कोई घायल नहीं था। इनका कुछ लोगों का, एक दो लोगों का फ्रैक्चर है, उनका इलाज किया जा रहा है। ये
बाकी अन्य की क्या स्थिति है सर?
उनकी पेशेंट स्टेबल है।
शुभ नाम क्या है सर आपका?
डॉक्टर।
राजधानी लखनऊ के वैश्व ऑडिटोरियम में मिशन मोदी अगेन पीएम संकल्प से सिद्धि कार्यक्रम का आयोजन किया गया। यह आयोजन डेमोक्रेसी डेवलपमेंट ट्रस्ट द्वारा किया गया। कार्यक्रम में कई गणमान्य व्यक्ति सहित भाजपा के तमाम पदाधिकारी मौजूद रहे। राष्ट्रीय अध्यक्ष रामगोपाल काका बतौर मुख्य अतिथि मौजूद रहे। वहीं दूसरी तरफ विशिष्ट अतिथियों के में कप्तान SK Trivedi, Ajaydeep Singh, आनंद अग्रवाल और महिला मोर्चा महानगर अध्यक्ष निधि सूरी आहूजा समेत कई लोग कार्यक्रम का हिस्सा बने।
आज ये कार्यक्रम संकल्प सिद्धि है। लखनऊ महानगर में श्रीमती निधि सूरी आहूजा जी को आज महानगर महिला मोर्चा का अध्यक्ष बनाया जा रहा है और यहाँ 11,000 कार्यकर्ता हैं। ऐसे कार्यकर्ता जो राष्ट्रभक्त हैं, समाज और देश के लिए काम करना चाहते हैं, वो सब लोग एक घंटे स्वयं अपने आप को मोदी मानकर मोदी सरकार की योजनाओं को जन जन तक पहुंचाएंगे। उसके लिए आज महानगर के प्रमुख कार्यकर्ताओं के बीच में निधि सूरी आहूजा जी को महानगर महिला मोर्चा अध्यक्ष नियुक्त किया जाएगा और जितने भी कार्यकर्ता आ रहे हैं वो एक संकल्प लेके जाएंगे कि मोदी सरकार की योजना जन जन तक पहुंचाएं और एक घंटे हम राष्ट्रभक्त बनकर जो वास्तव में योजनाओं के पात्र हैं उन तक हम पहुंचाएं। अपने जो काम करते हैं उस काम को करते करते राष्ट्र और समाज के लिए भी एक घंटे का योगदान, जैसे मोदी जी 20 घंटे काम करते हैं तो हम भी एक घंटे योजनाओं पर काम करने के लिए।
रायबरेली से एक हैरान कर देने वाली घटना सामने आई, जहां शराब के नशे में एक युवक ने अपनी पत्नी पर गड़ासे से हमला कर दिया। बता दें, शराब के नशे में युवक अपनी पत्नी की पिटाई करता था और इन हालातों से परेशान होकर महिला अपने मायके आ गई, लेकिन देर रात शराब के नशे में युवक अपने ससुराल पहुंच गया और घर में सो रही पत्नी पर गड़ासे से हमला कर दिया। परिजनों ने आनन फानन में महिलाओं को अस्पताल में भर्ती कराया, जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है। वहीं इस घटना के बाद आसपास के इलाकों में हड़कंप मच गया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने आरोपी पति को हिरासत में लेकर विधिक कार्रवाई शुरू कर दी है।
अरे हमारा बहनोई ने कपिल और हमारी बहन को शिवकला को रामखेड़ा में गड़सा से काट डाला।
क्या नाम है आपकी बहन का? और बहन
बहन का नाम शिवकला और उसके आदमी का नाम कपिल।
बच्चे वगैरह भी है?
3 बच्चे हैं।
पुलिस को सूचना दे दी है? पुलिस को
पुलिस पहुंच चुकी, सूचना दी हमको तो गांव के लोग बताए तो हम पहुंचे वहां, नहीं हमको तो पता ही नहीं।
यहाँ कहाँ आई है? जिला अस्पताल?
जिला।
हमारे पास एक शिवकला नाम की युवती जिनकी उम्र तकरीबन 27 वर्ष है, PSC Bhojpur से रिफर होकर आई हैं। परिजनों द्वारा बताया जा रहा है कि पति द्वारा इन पर कोई धारदार हथियार से हमला किया गया, जिसके दौरान ये काफ़ी गंभीर अवस्था में घायल हो गई हैं। भर्ती करके इनका।
ये थाना सरेनी के रामखेड़ा गांव की घटना है। शिवकली उर्फ पिंकी पत्नी के कपिल कुमार पुत्र वासुदेव, जो मूलतः कानपुर का रहने वाला है, अपनी ससुराल रामखेड़ा आया हुआ था। आज सुबह लगभग 4 बजे पति पत्नी में किसी बात को लेकर के विवाद हुआ है, जिसमें पति द्वारा पत्नी को मारा पीटा गया है और जिसके में पत्नी को गंभीर चोटें आई हुई है, जिसको जिला अस्पताल में भर्ती करा करके इलाज कराया जा रहा है। इन लोगों के परिवार के द्वारा जो भी तहरीर दी जा रही है उसके अनुसार वैधानिक कार्रवाई की जा रही है।
उन्नाव में संदिग्ध परिस्थितियों में युवक का शव पेड़ से लटकता पाया गया। परिजनों के मुताबिक सुबह युवक शौच के लिए गया था, लेकिन शारदा नहर के पास युवक का शव पेड़ से लटकता पाया गया। ग्रामीणों ने परिजनों को सूचना दी, जिसके बाद परिवार में कोहराम मच गया। वहीं सूचना पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और आगे की विधिक कार्रवाई में जुट गई है।
पता नहीं, सोमवार को शादी हुई थी और मंगलवार को फिर वो लोग विवाह ले गए और उसके बाद में शाम को हम लोग खाना पीना जो खाया, खाने पीने के बाद में जो है सो गए। और वही जो है सुबह 5:30 बजे शादी में जो है ये बात हुई थी कि जब शादी जिस सोमवार को लेके गए थे हम लोग जब वहाँ पे, तो पहले तो हम लोग गए, सब लोग खाया पिया, सब कुछ अच्छा हुआ। होने के बाद में जो है जो वहाँ सारे हमारे जो मेहमान लोग थे उनको हमने भेज दिया, 2 गाड़ी हमने रख ली और लड़के गाड़ी रख ली थी। उसके बाद में हम चले आए थे और ये लोग चले आए तो हम लोग वहीं थे। तो बात यही हुई कि सामान वामान सारा कुछ देने के बाद में हम लोग जो है कहने लगे कि अब हमारी भाई वही ये 2 बजे चालू होता है, तो 2 बजे के हमने टाइम कहा कि चलो कराओ, तो सब लोग भाई वहाँ सो रहे थे। तो वही हम लोगों ने वहाँ पे यही बात हुई और होने के बाद में सामान कहने लगे भाई हम लोग ले गए थे 5 पत्ती का हार, फिर कहने लगे कि भैया तुम हार ले आओ, हार लाओ तब करेंगे तब। लेकिन काफ़ी कुछ कहने के बाद फिर मामला जब सुलझा 9 बजे, 9 बजे फिर चालू हुआ, फिर शादी हुई। शादी होने के बाद में हम लोग लेके आए लड़की को घर, घर लेके आए और उसके बाद में बस बताया कि कल चौथी लेके चले गए और आज सब सुबह 5:30 बजे।
क्या काम क्या करते थे वो?
काम अहमदाबाद में टेमिस काम करते थे, जो रोड बनती वही।
नमस्कार, इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लखनऊ से, जहां गैर मान्यता प्राप्त मदरसों को नोटिस जारी किया गया। प्रतिदिन 10,000 रुपए का जुर्माना वसूला जाएगा। शिक्षा विभाग जिलों के मदरसों को जारी किया नोटिस। तो इस वक्त की बड़ी खबर आपको लखनऊ से बता रहे हैं, जहां गैर मान्यता प्राप्त मदरसों को नोटिस किया गया जारी। प्रतिदिन 10,000 रुपए का जुर्माना वसूला जाएगा। शिक्षा विभाग जिलों के मदरसों को जारी किया नोटिस। नोटिस के मामले में मदरसा बोर्ड का बयान, मदरसा शिक्षा विभाग से नहीं संचालित होता है। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लखनऊ से, जहां मदरसा बोर्ड अल्पसंख्यक कल्याण की तरफ से नोटिस जारी किया गया है। बयान भी सामने आया, मदरसे शिक्षा विभाग से नहीं होते हैं संचालित, मदरसा बोर्ड से संचालित होते हैं। यूपी मदरसा शिक्षा परिषद के चेयरमैन ने मामले पर बोला कि मदरसों का समस्त कार्य हस्तांतरित किया गया था, अल्पसंख्यक कल्याण विभाग को हस्तांतरित हुआ था। इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं लखनऊ से, जहां मदरसे शिक्षा विभाग से नहीं संचालित होते, ऐसा मदरसा बोर्ड की तरफ से बयान सामने आया है। वहीं गैर मान्यता प्राप्त मदरसों को नोटिस जारी, प्रतिदिन 10,000 रुपए का जुर्माना वसूला जाएगा। इस पर क्या कुछ कहा आप भी सुनिए।
1995 में अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के गठन के बाद से मदरसों का समस्त कार्य शिक्षा विभाग से ट्रांसफर होकर के अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के पास आ गया, जिसके बाद मदरसा एक्ट बना 2004 और उसके साथ मदरसा नियमावली 2016 बनाई गई, जिसमें स्पष्ट रूप से उल्लेख है कि मदरसों के निरीक्षण का अधिकार जिले के अल्पसंख्यक कल्याण अधिकारी या लखनऊ से निदेशक या अध्यक्ष द्वारा नामित अधिकारी जाकर निरीक्षण कर सकते हैं। इधर भी संज्ञान में आया है कुछ दूसरे विभाग के अधिकारी, विशेष रूप से शिक्षा विभाग के अधिकारी जाकर के मदरसों का निरीक्षण कर रहे हैं, उन्हें नोटिसें दे रहे हैं, जो कि शासनादेश के खिलाफ है, नियम के खिलाफ है। मदरसों के निरीक्षण का अधिकार केवल और केवल अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के अधिकारियों को ही है। 1995 में अल्पसंख्यक कल्याण विभाग के गठन के बाद से मदरसों का समस्त
लखनऊ से बता रहे जहां गैर मान्यता प्राप्त मदरसों को नोटिस जारी किया गया है। फिलहाल बुलेटिन में इतना ही। देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए आज की खबर।